Hello everyone friends, welcome back to top three world. Guys, आज का वीडियो होने वाला है एकदम हट के, क्योंकि मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ एकदम मस्त, बहुत ही ज़्यादा काम का आइडिया और ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ एक पुराने blanket cover का। जब भी हम blanket लेते हैं तो इस तरीके के कवर अक्सर हमें मिल जाते हैं, लेकिन ये इतने ज़्यादा अच्छे नहीं होते हैं, इनकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती है। तो ये मेरा फट गया था तो मैंने इसे इस तरीके से देखिए कट कर लिया है, साइड से एक्स्ट्रा था उसे, और फिर इसके ज़िप को मैं निकाल दूंगी क्योंकि इसके ज़िप की क्वालिटी अच्छी है और ये काफ़ी अच्छी है। और इसमें जो ट्रांसपेरेंट सीट थी उसका भी हम इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने इसे इस तरीके से कट करके निकाल लिया। बाकी के हिस्से आप फेंक सकते हैं, कोई भी अस्तर यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसके हैंडल मुझे लगा था मैं यूज़ करूँगी, लेकिन बाद में मैंने नहीं करे। और ये वाले हिस्से का मुझे लगा था यूज़ नहीं करूँगी, लेकिन इसका मैंने यूज़ कर लिया। तो अब इसी के साइज़ का एक और कपड़ा हमें कट कर लेना है। तो मैंने एक पुराने गाउन से ये कपड़ा कट कर लिया है और इस तरीके से इसके साथ मैं इसे अटैच कर लूँगी। तो आपके पास भी ऐसा कोई भी blanket का कवर तो आप उसे ले लीजिए। अगर उस वो पूरा फट गया है तो कोई बात नहीं, आप उसके मेज़रमेंट से और कपड़ा कट कर लीजिए। और यहाँ पर है ना, पहले मैं कोई भी अस्तर यूज़ नहीं करने वाली थी, क्योंकि जब इसके अंदर हम कोई भी सामान रखेंगे तो बहुत ही अच्छा ये सख्त बन जाता है, देखने में बहुत अच्छा लगता है। लेकिन आ, मुझे लगा कि चलो ये वाला पीस अच्छा है तो इसका यूज़ कर लेती हूँ। तो इस तरीके से मैंने इसे अटैच कर लिया है। अब मैंने ले ली है ज़िप, और ज़िप को देखिए हमें इसके ऊपर उल्टा रखना है और फिर हम सीधी सिलाई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैंने ज़िप को अटैच कर लिया है। अब सेकंड साइड पर हम इसे टर्न करेंगे और यहाँ पर इस तरीके से दबाते हुए हम प्रेस स्टिच कर लेंगे। तो ये हमारी ज़िप अटैच हो चुकी है। अब इसका जो फटा हुआ हिस्सा था उसका यूज़ तो हम नहीं करेंगे क्योंकि ये पूरा फट गया है, लेकिन इसी के साइज़ का हमें एक और कपड़ा कट कर लेना है। तो ये मैंने कपड़ा कट कर लिया है और जो ट्रांसपेरेंट सीट थी वो लेंगे हम और इसे हम कपड़े के साथ अटैच कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से। और यहाँ पर मैं आपको एक स्पेशल टिप देना चाहूँगी कि आप जब भी कहीं पर भी ट्रांसपेरेंट सीट को अटैच करते हो तो ट्रांसपेरेंट सीट को आपको नीचे की तरफ रखना है और इसके ऊपर कपड़ा रखना है, तो बहुत ही अच्छे से अच्छी फिनिशिंग के साथ ये आपकी अटैच होगी, नहीं तो फिर ये पूरा खिंच जाएगा और बिल्कुल अच्छी फिनिशिंग नहीं आएगी। तो इस तरीके से ट्रांसपेरेंट सीट अटैच करने के बाद देखिए जो कपड़े वाला हिस्सा था उस साइड पर हम जिप को अटैच कर लेंगे और फिर सेकंड साइड पर टर्न करके यहाँ ऊपर हमें प्रेस्टीज कर लेनी है। तो देखिए इस तरीके से मैंने सिलाई करके जिप को अच्छे से यहाँ पर फिक्स कर लिया है। अब मैंने कपड़े को फोल्ड करके ही दो हैंडल बना लिए हैं। पहले तो मैं पुराने हैंडल का ही यूज़ करने वाली थी, लेकिन वो मैच नहीं हो रहे थे। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से मेज़रमेंट लेना है। मैंने साइड से फोल्ड करके थ्री इंच पर मार्क किया है, ऊपर से टू इंच पर, और इस तरीके से मार्किंग कर ली। अब यहाँ पर पकड़कर मैंने दूसरी साइड पर भी मार्किंग कर ली है सेम मेज़रमेंट से। तो बस आपको अपने हिसाब से, ऐसा नहीं है कि इसी जगह पर करना है, आप अपने हिसाब से कर लीजिए मार्किंग और एकदम सेंटर में आपको ये जो हैंडल है उसे अटैच कर लेना है। तो ये मैंने इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करके यहाँ पर रखा है और अच्छे से मजबूती से अच्छे से सिलाई करके इसे मैं फिक्स कर लूँगी।
ये हमारे हैंडल अटैच हो चुके हैं। अब इस तरीके से देखिए आपको राइट साइड अंदर की तरफ रखकर यहाँ पर तीनों साइड पर सिलाई कर लेनी है। तो ये एक तरीका है, मैं आपको ट्रिक के साथ, टिप के साथ बता रही हूँ। तो ये आसान तरीका है, बस सिंपली आप सिलाई कर लीजिए तो आपका रेडी हो जाएगा। लेकिन मैं यहाँ पर साइड में पाइपिंग करने वाली हूँ तो मैंने राइट साइड बाहर की तरफ रखी है और यहाँ तीनों साइड में सिलाई कर लूँगी और जो भी एक्स्ट्रा था साइड से उसे कट करके मैंने इसे सीधा कर लिया है। उसके बाद देखिए हमें लेनी है एक स्ट्रिप, कोई भी कपड़े की आप ले लीजिए, मैचिंग है तो मैचिंग या फिर इसमें मैच करता हुआ कॉन्ट्रास्ट कलर भी आप ले सकते हैं। और इस जो स्ट्रिप है इसकी चौड़ाई मैंने टू इंच ली है और इसे देखिए जैसे कि मैंने आपको दिखाया वैसे ही जहाँ से हम स्टार्ट करेंगे वहाँ पर थोड़ा सा हम फोल्ड करके अटैच करना स्टार्ट करेंगे और पूरे में इसे अटैच कर लेंगे। फिर इसे हमें सेकंड साइड पर टर्न करना है और फिर हम यहाँ पर इस तरीके से डबल फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। तो ये हमारी स्ट्रिप अटैच हो चुकी है, बहुत ही अच्छी फिनिशिंग के साथ ये हमारा रेडी हो चुका है। सो गाइस, जो blanket का कवर हमारा टूट गया था, बेकार हो गया था, उसी की हेल्प से मैंने बहुत ही ज़्यादा मजबूत और अच्छी क्वालिटी का blanket cover बना लिया है। सो आप है ना इसके अंदर blanket के अलावा साड़ियों को स्टोर कर सकते हैं, बेडशीट को कर सकते हैं, सूट को कर सकते हैं, जो चाहे वो चीज़ों को आप स्टोर कर सकते हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना है, ट्रांसपेरेंट सीट का यूज़ किया है। तो इसके अंदर आप ये देख भी सकते हैं कि आपने कौन सी चीज़ रखी हुई है। तो आप इस तरीके से किसी भी कवर का, मतलब blanket cover है या फिर बेडशीट में भी आते हैं इस तरीके के कवर, तो उसका इस्तेमाल करके बहुत ही ज़्यादा काम के, अच्छी क्वालिटी के, अच्छी डिज़ाइन के कवर बना सकते हैं और कोई भी चीज़ों को स्टोर कर सकते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो उसके लिए देखिए ये ऊपर वाला जो हिस्सा था मैंने फेंक दिया था, उसी का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे मैंने इस तरीके से फोल्ड करके रखा है और बीच से कट कर लिया तो दो हिस्से मिल गए। अब इसी के साइज़ का मैंने एक और कपड़ा कट करके इसके साथ अटैच कर लिया और फिर मैंने इसी के साइज़ की ले ली है जिप। जिप को हमें कपड़े के ऊपर उल्टा रखकर सीधी सिलाई कर लेनी है। फिर सेकंड साइड पर टर्न करके हम इस तरीके से यहाँ पर फ्रेश स्टिच कर लेंगे, या तो फिर आप इस तरीके से जिप को दबाते हुए बस यहाँ ऊपर सिलाई कर लीजिए। तो ये हो गया हमारा। इसके बाद हम जो सेकंड पीस था उसे लेंगे और उसे भी जिप के साथ अटैच करके यहाँ पर रनर ऐड कर लेंगे। तो ये इस तरीके से हमारा रेडी है। अब इस तरीके से हम राइट साइड अंदर की तरफ रखते हुए इसे रखेंगे और यहाँ पर सिलाई करेंगे नीचे की तरफ। तो ये हो गई। उसके बाद देखिए हमें इस तरीके से इसे टर्न करना है, जिप को हमें बीच में रखना है या फिर ये सिलाई वाला हिस्सा जो है उसे भी हम इस तरीके से सेंटर में रखेंगे और फिर देखिए यहाँ पर दोनों साइड से हमें सीधी सिलाई कर लेनी है। और जो मैंने दो रेक्टेंगल पीस स्टार्टिंग में रेडी करे थे उसका मेज़रमेंट मैंने नहीं दिखाया, तो वो फोर बाय नाइन इंच के मैंने लिए थे। आप इसमें थोड़ा सा कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब देखिए मैंने दोनों साइड सिलाई कर ली है, अब इसे हम सीधा कर लेंगे। सो गाइस आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा प्यारा सा, बहुत ज़्यादा आसान तरीके से ये हमारा पाउच रेडी हो चुका है। और ये पाउच आप ट्रैवलिंग में, घर में मेडिसिन रखने के लिए या फिर आपकी छोटी मोटी मेकअप की चीज़ें रखने के लिए, बच्चे स्टेशनरी रखने के लिए, मतलब काफ़ी ज़्यादा तरीक़ों से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा हैंडी है और बहुत ज़्यादा यूज़फुल है।
सो गाइस, कैसा लगा आपको आज का Video कमेंट करके ज़रूर बताना, और Video आपको अच्छा लगा है, यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ दोस्तों Video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं ऐसे ही और यूज़फुल Video के साथ, तब तक के लिए जय भारत।